Hello everyone, welcome to our YouTube channel Visual Institute. My name is Vikas Jangid. तो शुरू करते हैं आज का lecture, lecture number eight, coding decoding part two. तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे पिछली क्लास में दिए गए होमवर्क का। तो पिछली क्लास में मैंने आपको एक चाइनीज़ कोडिंग डिकोडिंग होमवर्क में दे रखी थी, उसमें कोड लैंग्वेज इस प्रकार थी, speak nicely to all is coded as K A C U M A H E. Second line थी all are like us is coded as S I F O H E T O. Third थी teach us lesson nicely is coded as P O M A F O R E. और फोर्थ लाइन थी हमारे पास lesson like all humans is coded as H E R E G U S I. तो हम इसको डिकोड करने के लिए इन चारों लाइंस को एक रिफ-, एक फ्रेश पेज पर हम नोट कर लेते हैं। तो हमारी पहली लाइन क्या है, स्पीक नाइसली टू ऑल। इसका हम कंपैरिजन करेंगे सेकंड लाइन के साथ। तो पहली और सेकंड लाइन का अगर कंपैरिजन करें तो पहली है स्पीक नाइसली टू ऑल और सेकंड है ऑल आर लाइक अस। तो इनमें जो कॉमन वर्ड है वो कौन है, ऑल। कॉमन वर्ड कौन निकला, ऑल। तो जो कॉमन वर्ड ऑल है तो जो इसमें कॉमन है वही इनकी कोडिंग लैंग्वेज में भी कॉमन होगा। तो कोडिंग लैंग्वेज पहली लाइन की है K A C U M A H E और दूसरी लाइन की है S I F O H E T O. तो इन दोनों में कॉमन कौन है, वो कॉमन कौन है, एच ई। इन दोनों में कॉमन कौन आ रहा है, एच ई कॉमन आ रहा है। तो ऑल का डिकोड क्या हो गया, एच ई। ऑल को हमने डिकोड कर लिया तो इसका कोड क्या था, एच ई था। अब ऐसे हम क्या करते हैं, पहली लाइन को तीसरी लाइन से कंपेयर करते हैं, देखते हैं इनमें कॉमन क्या है। तो पहली लाइन है स्पीक नाइसली टू ऑल और तीसरी लाइन है टीच अस लेसन नाइसली। तो दिख रहा है ध्यान से अगर आप देखें तो नाइसली दोनों में आ रहा है, तो कॉमन कौन हुआ, नाइसली। तो फर्स्ट और थर्ड लाइन में कॉमन कौन है, नाइसली। अगर इनकी कोडिंग लैंग्वेज की बात करें तो पहली लाइन का है K A C U M A H E और तीसरी लाइन का क्या है, P O M A F O R E. तो कोडिंग लैंग्वेज में कॉमन कौन निकला, एम ए, यानी कि नाइसली का कोड कौन है, एम ए है। फिर हम बात करते हैं पहली लाइन और फोर्थ लाइन की। तो पहली लाइन है स्पीक नाइसली टू ऑल और फोर्थ लाइन है लेसन लाइक ऑल ह्यूमंस। तो इनमें क्या कॉमन आ रहा है, तो इनमें वापस ऑल ही कॉमन आ रहा है। ऑल को हम पहले ही डिकोड कर चुके हैं, बाकी इसमें कुछ कॉमन है नहीं यहाँ पर। चलो तो फिर हम चलते हैं उसके बाद सेकेंड और थर्ड लाइन के अंदर। सेकेंड और थर्ड लाइन के अंदर हम देखें तो सेकेंड है ऑल आर लाइक अस और थर्ड है टीच अस लेसन नाइसली। तो इनमें कौन कॉमन आ गया, इनमें कॉमन आ गया अस। तो हम देखते हैं सेकेंड और थर्ड लैंग्वेज के कोडिंग लैंग्वेज के अंदर, सेंटेंस के कोडिंग लैंग्वेज के अंदर क्या कॉमन है। तो सेकेंड का कोड है S I F O F H E T O और थर्ड का कोड है P O M A F O R E. तो इनमें कॉमन कौन दिख रहा है, एफ ओ कॉमन दिख रहा है, यानी कि अस का कोड क्या हो गया, एफ ओ हो गया। फिर बात करते हैं सेकेंड और फोर्थ लाइन की।
तो सेकेंड और फोर्थ लाइन के अंदर क्या है, all are like us and lesson like all humans. तो इनमें एक तो ऑल कॉमन आ रहा है और एक इनके अंदर क्या कॉमन आ रहा है, लेसन कॉमन आ रहा है, सॉरी इसके अंदर लाइक कॉमन आ रहा है। तो एक तो ऑल, तो ऑल को हम पहले ही डिकोड कर चुके हैं, तो एक कौन कॉमन आ गया, लाइक कॉमन आ गया, तो हमने इसको लाइक यहाँ पर लिख लिया। तो इनमें कॉमन, फिर कोडिंग में क्या कॉमन आ रहा है, तो S I F O H E T O और H E R E G U S I. तो एक तो कॉमन आ रहा है एस आई और एक इनमें कॉमन आ रहा है S I F O H E T O, एक आ रहा है एच ई। तो हमें मालूम है एच ई तो ऑल का कोड है, तो वो तो हम पहले ही बता चुके हैं। तो एस आई किसका कोड हुआ, लाइक का कोड हुआ, तो हमें लाइक का कोड मिल गया एस आई, तो लाइक का कोड हमारे पास आ गया एस आई। ऐसे ही हम बात करते हैं फिर थर्ड और फोर्थ लाइन की, कि थर्ड और फोर्थ लाइन में क्या चीज़ कॉमन आ रही है। तो थर्ड लाइन है टीच अस लेसन नाइसली और फोर्थ लाइन है लेसन लाइक ऑल ह्यूमंस। तो इनमें क्या कॉमन आ रहा है, इनमें वर्ड कॉमन आ रहा है लेसन, तो लेसन को हमने लिखा। तो थर्ड और फोर्थ के कोडिंग में भी देख लेते क्या कॉमन है, P O M A F O R E H E R E G U S I. तो यहाँ पे आर ई कॉमन आ रहा है, तो हमने यहाँ पे आर ई लिख लिया, ठीक है। तो ये जो सारे कॉमन जो अपने पास वर्ड्स थे उनको तो हमने डिकोड कर लिया, अब जो कॉमन नहीं तो उनका भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो पहली लाइन अपन ने देखी, तो पहली लाइन के अंदर एक तो स्पीक का हम नहीं निकाल पाए और एक हम टू का नहीं निकाल पाए। तो स्पीक और टू का नहीं निकाल पाए और उसमें कौन कौन सा रह गया इधर, इधर हमने देखा तो हमारे पास एक तो के ए बच गया क्योंकि एम ए आ गया था नाइसली का और एच ए आ गया था ऑल का, तो कासू के ए एस यू बच गया, तो हमने यहाँ पे लिख दिया स्पीक टू का क्या हो गया के ए सी यू, ये हमारे पास हो गया। सेकेंड लाइन की बात करें तो हमने ऑल का निकाल लिया, हमने लाइक का निकाल लिया, हमने अस का निकाल दिया, आर का नहीं निकाला, लेकिन आर इसमें एक ही लेटर बचता है। तो इधर देखते हैं कौन सा कोड बचा हुआ है। एस आई यूज़ में आ गया, एफ ओ यूज़ में आ गया, एच ई यूज़ में आ गया, टी ओ यूज़ में नहीं आया, यानी कि क्या हुआ, आर का जो कोड है वो हमें क्या मिल गया, टी ओ, ये आर का हमें कोड मिल गया। फिर थर्ड लाइन की बात करते हैं, टीच हमें नहीं मिला था, अस हमें मिल गया था, लेसन हमें मिल गया, नाइसली हमें मिल गया, तो क्या नहीं मिला, टीच नहीं मिला। तो टीच के हम की कोड की बात कर लेते हैं, तो टीच का जो कोड होगा वो इसमें से देखते कौन रह गया, तो पी ओ रह गया, तो पी ओ कहीं नहीं आया, एम ए आ गया था, एफ ओ आ गया था, आर ई आ गया, तो टीच का कोड क्या हो गया, पी ओ। फोर्थ लाइन की बात करते हैं, लेसन हो गया, लाइक हो गया, ऑल हो गया, ह्यूमंस का नहीं आया था, तो ह्यूमंस एक ही बचा हुआ है, तो ह्यूमन का भी हमने निकाल दिया, ह्यूमंस का हमारे पास हो जाएगा एच ई हो गया, आर ई हो गया, जी यू नहीं हुआ था, तो ह्यूमंस के आगे हमने लिख दिया जी यू.
तो ये हो गया, बस एक स्पीक टू ही जो था उसको हम कंप्लीटली डिकोड नहीं कर पाए। या तो स्पीक का के ए है या सी यू है, ऐसे या तो टी ओ का सी यू है या के ए है। तो ये हम सब, हमने इन सबको डिकोड कर दिया। अब ये सारे जो हैं हम क्वेश्चंस इसके बेसिस पे सॉल्व करेंगे और इन सब वर्ड्स के कोड जो हैं हम एक, हम एक साइड में इनको लिख लेंगे क्वेश्चन की तरह, जिससे हम क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकें। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। तो बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन है what is the code for R in the given language. Are के लिए कोड क्या है? तो आर के लिए कोड क्या है? आर के लिए कोड है टी ओ। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हुआ? ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी कि बी ऑप्शन हमारा क्या हो गया यहाँ पे, राइट हो गया। फिर हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारे पास, what would be the code for humans teach. Humans teach के लिए कोड क्या होगा? तो ह्यूमंस का कोड हमने क्या निकाला था? हमने निकाला था जी यू, और टीच का कोड क्या है? पी ओ। तो क्या हो जाएगा? जी यू पी ओ, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा, सी ऑप्शन हमारे यहाँ पे हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो सिंपल से क्वेश्चन है। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो है what would be the code for speak to me. तो स्पीक टू का तो कोड है के ए सी you, speak to का कोड क्या है? के ए सी यू, और मी का कोड हमें नहीं मालूम है, ठीक है। तो के ए सी यू कहाँ कहाँ है पहले तो उनको पकड़ते हैं अपन। तो के ए इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, के सी यू इसमें है और C U M A P I तो इसमें भी नहीं है। तो ये हमारा ऑप्शन हो गया राइट। एल ओ जो है दिख रहा है क्या? एल ओ इसमें से तो कोई नहीं है ना? नहीं है, यानी कि ये इसके अलावा ही कोई वर्ड है और इसके अलावा ही हमें कोई वर्ड एम ही दे रखा है। तो सिंपल सी बात है, पांच ऑप्शन में से एक ही ऑप्शन बैठ रहा है, तो यही अपना करेक्ट आंसर हुआ। फिर हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो है what would be the code for nicely. Nicely के लिए कोड क्या है? तो सिंपल सा हमने निकाल रखा है, वो कोड है एम ए, यानी कि option number B M A अपना राइट हुआ। फिर लास्ट पांचवा क्वेश्चन क्या था? What would be the code for lesson. Lesson के लिए कोड क्या है? ठीक है, लेसन के लिए कोड क्या है? आर ई। लेसन के लिए कोड क्या है? आर ई, यानी कि अपना ऑप्शन नंबर क्या आ गया? बी यहाँ पर करेक्ट हो गया। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर अपना करेक्ट हो गया। तो अगर ध्यान देखा जाए तो सिंपल से क्वेश्चन थे, कोई ज़्यादा टफ क्वेश्चंस यहाँ पर ये नहीं थे, तो बहुत ईजी क्वेश्चंस थे सारे के सारे। अब बात करते हैं आज के होमवर्क की। तो आज के होमवर्क में भी मैं आपको ऐसे ही कुछ एक चाइनीज़ कोडिंग दे रहा हूँ, चाइनीज़ कोडिंग डिकोडिंग दे रहा हूँ। अगली क्लास के अंदर हम कुछ डिफरेंट टाइप की कोडिंग डिकोडिंग पढ़ेंगे। तो आपका होमवर्क है वापस चाइनीज़ डिकोडिंग, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसके बेसिस से पांच क्वेश्चन है। ये question number one, question number two, question number three, Question number four, question number five. तो ये पांच क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिए हैं, कल इनको सबसे पहले सॉल्व करेंगे, फिर अपन आगे का लेक्चर पढ़ेंगे। तो मिलते हैं अगली क्लास में।
Thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के बीच इस वीडियो को शेयर कीजिए। हमारे चैनल visual institute से जुड़े रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।